नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Bipin Vibhute, मैं लिवर एक्सपर्ट हूं फ्रॉम पुणे। सो दोस्तों, लास्ट वीडियो में हमने देखा कि अर्ली लीवर सिरोसिस की ट्रीटमेंट कैसे करना है। यदि आप अर्ली लीवर सिरोसिस की ट्रीटमेंट करते हो और फिर भी आपका लीवर एडवांस स्टेज में चला जाता है या अर्ली सिरोसिस की ट्रीटमेंट करने में आपको देरी होती है और उसके वजह से आप एडवांस सिरोसिस में चले जाते हो, तो ये वीडियो आपके लिए। तो आइए जानते हैं एडवांस लीवर सिरोसिस या डीकॉम्पेंसेटेड लीवर सिरोसिस किसको कहा जाता है। तो दोस्तों, एडवांस लीवर सिरोसिस में जो हमारी बॉडी की जो लीवर से जो डिमांड है, जरूरत है, वो लीवर पूरा नहीं कर पाता है। इसका मतलब ये है कि आपका लीवर 60 टू 70% तक डैमेज हो चुका है और वो काम नहीं कर रहा है, और जो भी लीवर काम कर रहा है वो 30% से कम है, तभी आपको जो पैर पे सूजन है, पेट में पानी है, जॉन्डिस है, आपका वजन कम हुआ है या बढ़ा है, आपके मसल्स बहुत फ्लैबी हुए हैं या कम हुए हैं, मसल लॉस हुआ है, आपके किडनी पे प्रेशर आया है, आपके लंग्स में पानी भरा हुआ है, आपके ब्रेन को भी सूजन आके आप कोमा तक भी जा सकते हो। ये सारे जो लक्षण है वो आपको एडवांस सिरोसिस में तभी दिख सकते हैं जब आपका लीवर 30% से ज़्यादा काम कर रहा हो। तो ऐसे एडवांस स्टेज में हमारे ट्रीटमेंट का एम क्या होना चाहिए? तो दोस्तों, हमारा एम सिर्फ यही होना चाहिए कि हम वो एडवांस स्टेज के जो कॉम्प्लिकेशन है उसको हम रोक सके, प्रिवेंट कर सके और उसको टाइम पे ट्रीट कर सके। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में supportive measures for advance liver cirrhosis या एडवांस लीवर सिरोसिस को क्या-क्या सपोर्टिव मेजर्स, क्या-क्या प्रिकॉशंस हम ले सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें यह जानना है कि आपको लीवर सिरोसिस क्यों हुआ है, किसके कारण आपको लीवर सिरोसिस हुआ है। तो लीवर सिरोसिस का कारण या कॉज को हम ट्रीट करते हैं, और यदि आपको अर्ली स्टेज में आपको कॉज को या कारण को ट्रीट करने का मौका नहीं मिला है तो इस स्टेज में भी हम उसकी ट्रीटमेंट चालू कर सकते हैं। इसको ट्रीटमेंट ली है तो उसको थोड़ा सा एग्रेसिव भी बना सकते हैं। इसके डिटेल्स मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया है। तो नेक्स्ट हम ये जानते हैं कि आपको क्या-क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। तो दोस्तों, लीवर सिरोसिस की जब भी बात होती है तो पोर्टल हाइपरटेंशन एक कॉमनली वर्ड यूज हुआ होता है, जिसके वजह से जो भी लीवर को ब्लड सप्लाई हुआ होता है उसके जो ब्लड सप्लाई करने वाले वेसल्स हैं उसमें सूजन आती है, उसमें स्वेलिंग आता है, वो डायलेटेड हो जाते हैं और उसके वजह से जो उसके बैक ऑर्गन्स है लाइक इंटेस्टाइन होता है, स्प्लीन होता है, किडनीज होते हैं, उस पर प्रेशर आता है क्योंकि उसमें इफेक्टिव ब्लड लीवर की तरफ नहीं जाता है। आप एक इमेजिन कर सकते हो, एक रिवर है और रिवर के अंदर आप स्टोन्स डाले हुए हैं, तो आपका फ्लो जैसे नॉर्मली रिवर से जाना चाहिए, नदी से जाना चाहिए, वैसे नहीं जाता है और वो बैक प्रेशर होता है। सिमिलरली हमारे बॉडी में भी जो लीवर ब्लड, लीवर के अंदर से ब्लड नहीं जाता है, नॉर्मल नॉर्मल नहीं जाता है, तो बैक ऑर्गन पे प्रेशर आता है और उसके वजह से आपको पोर्टल हाइपरटेंशन के Signs और symptoms हो सकते हैं। तो उसके लिए आपको कुछ दवा लेना है, जैसे कि बीटा ब्लॉकर्स हैं। आपको टाइम पे एंडोस्कोपी करके आपके फूड पाइप के अंदर जो डायलेटेड वेसल्स हैं, बड़े हुए ब्लड वेसल्स हैं, उसको पहचानना है। उसके वजह से आप ब्लीडिंग प्रिवेंट कर सकते हो और उसको टाइम पे बैंडिंग करके डॉक्टर की सलाह करके वो रिपीट भी कर सकते हो। लेकिन पोर्टल हाइपरटेंशन को रोक के उसके फर्दर कॉम्प्लिकेशंस को हम डेफिनेटली रोक सकते हैं। तो दूसरा कॉम्प्लिकेशन है असाइटिस या आ, आपके पैर पे सूजन आना। असाइटिस का मतलब है आपके पेट के अंदर पानी होना। तो जब ये एडवांस लीवर सिरोसिस होता है तो आपके इंटेस्टाइन, आपके स्प्लीन, बाकी के ऑर्गन पे बहुत सारी स्वेलिंग होती है और उसके वजह से अभी आपको पेट में पानी हो सकता है, आपके बॉडी में प्रोटीन की मात्रा कम होती है, उसकी वजह से भी आपको ये सूजन आ सकती है। कुछ कुछ ब्लड वेसल्स ब्लॉक हुए होते हैं, उसके अंदर ब्लड क्लॉट्स होते हैं, उसकी वजह से भी आपको पेट या पैर पे सूजन आ सकती है। तो उसके लिए दोस्तों आपको पहले ब्लड टेस्ट करके आपके इलेक्ट्रोलाइट्स जैसे sodium, potassium, urea, creatinine, calcium, magnesium की जांच करना है। उसके हिसाब से डॉक्टर आपको डायूरेटिक्स मतलब आपको ज़्यादा यूरिन करके वो पानी बाहर निकलने की दवा दे सकते हैं। लेकिन आपको बहुत कॉशियस रहना है because ये दवा आपके किडनी पे भी, किडनी को भी आप वो डैमेज कर सकते हैं। तो ये दवा जब भी आप लेते हो तो आपको फ्रिक्वेंटली 15 या 1 मंथ के दौरान आपको आपके जो सोडियम, पोटेशियम, यूरिया, क्रिएटिनिन है उसकी जांच करना जरूरी है। उसके हिसाब से डॉक्टर उसके डोज एडजस्ट भी कर सकते हैं। तीसरा कॉम्प्लिकेशन है जॉन्डिस। जॉन्डिस को ऐसा सपोर्टिव मेजर्स ज़्यादा नहीं है। जो भी आप लीवर को हेल्दी रखने के लिए जो भी आपको बाकी की समस्या है, डिसीजेस है, symptoms है, उसको रोक के आप जॉन्डिस को रोक सकते हैं। लेकिन jaundice is one of the parameter जो आपके लीवर के सिवियरिटी को इंडिकेट करता है, लेकिन इसको डायरेक्ट ट्रीट करने के लिए कोई दवा नहीं है। फिर भी यूजुअली हम अर्सोकोलिक एसिड बोल के दवा है वो हम प्रिस्क्राइब करते हैं। उसका अगला कॉम्प्लिकेशन है आपको बार बार इन्फेक्शन भी हो सकता है, पेट के पानी के अंदर इन्फेक्शन हो सकता है, आपको कोई भी वायरल हो सकता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है, क्योंकि आपकी इम्यूनिटी बाकी लोगों के मुकाबले आपकी कम होती है और जब इम्यूनिटी कम होती है तो आपको इन्फेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो आपको इन्फेक्शन कंट्रोल करने के लिए, प्रिकॉशंस लेने के लिए आपको ऐसे प्लेसेस पे नहीं जाना है वहाँ जहाँ पे आपको इन्फेक्शन होने का खतरा होता है, जैसे कि रेलवे स्टेशन है, बस स्टेशन है, सिनेमा थिएटर है, पब्लिक प्लेसेस हैं। और हॉस्पिटल में भी आपको जाना अवॉइड करना है क्योंकि hospital is an house of this bacteria, viruses and fungus. So आप जितना ज़्यादा बार बार आप हॉस्पिटल में जाओगे उतना आपको इन्फेक्शन होने का खतरा रहता है। तो आप प्रेफरेबली ज़रूरत नहीं है तो आपको हॉस्पिटल में जाना अवॉइड करना है। और उसके लिए डॉक्टर आपको कुछ प्रोफाइलेक्टिक मेडिसिन भी दे सकते हैं, एंटीबायोटिक्स भी दे सकते हैं कि जिसके वजह से आपका इन्फेक्शन, जो कॉमन इन्फेक्शन है, उसको कंट्रोल कर सकें। एंटीबायोटिक, एंटीवायरल के साथ साथ आपको वैक्सीनेशन भी लेना ज़रूरी है। जो वैक्सीनेशन, जो रूटीन वायरसेस है, बैक्टीरियाज है, ट्यूबरकुलोसिस है, उसको कंट्रोल कर सकते हैं। और यदि आप ये लेते हो तो कुछ हद तक हम इन्फेक्शन को कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन प्रिकॉशंस लेना ज़रूरी है। जैसे मैंने लास्ट टाइम आपको बताया था कि जो आप डाययूरेटिक्स यूज़ करते हो या पेट या पैर की सूजन निकालने के लिए आप दवा लेते हो, वो किडनी पे भी असर कर सकते हैं। सो आपको यूरिया क्रिएटिनिन चेक करके चेक करना ज़रूरी है। और जब भी वो बढ़ता है तो आपको किडनी इंजरी या किडनी डैमेज के Signs हो सकते हैं। वो डायरेटिक के वजह से भी हो सकते हैं, लीवर के वजह से भी आपके किडनी पे प्रेशर आ सकता है, डैमेज हो सकता है। लेकिन ये दोनों जो किडनी के डैमेज है वो रिवर्सिबल होते हैं। यदि आपका किडनी डैमेज किसी और कारण से है, जैसे कि डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है या कोई डायरेक्ट किडनी की बीमारी है, तो ये कभी-कभी इरिवर्सिबल हो सकते हैं और उसकी भी जांच करना ज़रूरी है। तो जब भी आपका क्रिएटिनिन, ध्यान रहे, जब भी आपका क्रिएटिनिन ऊपर जाता है तो आपको किडनी की जांच किडनी के डॉक्टर से या लिवर स्पेशलिस्ट से करना ज़रूरी है। जैसे आप जानते हैं कि एडवांस लीवर सिरोसिस में या लीवर सिरोसिस में लीवर के कैंसर होने की संभावना 5% से ज़्यादा होती है। इसका मतलब है कि आपको ध्यान में रखना है कि आपके लीवर में कोई कैंसर तो नहीं हो रहा है, और यदि आपके लीवर में आ, ऐसी कोई भी संभावना है तो उसके टाइम पे ट्रीटमेंट करना ज़रूरी होता है। तो हर 3 महीने या 6 महीने में एक बार आपको अल्फा फीटोप्रोटीन या पेट की सोनोग्राफी करके ये पता करना है कि आपके लीवर में कोई ट्यूमर तो ग्रो नहीं हो रही है ना। तो दोस्तों ये कुछ प्रिकॉशंस एंड ट्रीटमेंट थे जो एडवांस लीवर सिरोसिस के कॉम्प्लिकेशन में हो सकते हैं। लेकिन ये बात आपको भूलना नहीं है कि इसके साथ ही साथ आपको आपके लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन को भी ध्यान रखना है, जिसमें आपको डाइट और एक्सरसाइज में ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जितना आप मेडिसिन लोगे उतना आपके लीवर में ज़्यादा डैमेज होगा, लीवर को ज़्यादा काम करना पड़ेगा। तो आपको एक लो सॉल्ट, जिसमें सॉल्ट कम है, प्रोटीन्स ज़्यादा है, कार्बोहाइड्रेट और फैट की मात्रा कम है, ऐसा डाइट आपको लेना है। आपकी पानी की मात्रा आपके एडवांस स्टेज के हिसाब से, लीवर सिरोसिस के हिसाब से आपको कम ज़्यादा करना है। वो डॉक्टर के सलाह लेके आप उनको पूछ सकते हो कि आपको कितना पानी पीना है। जब आप सॉल्ट ज़्यादा लेते हो, पानी ज़्यादा पीते हो, तो आपके पेट का पानी और सूजन और बढ़ सकती है और, और कॉम्प्लिकेशन हो सकता है। और जब भी ये सारा होता है तब आप खा नहीं पाते हो, क्योंकि पेट के अंदर जब भी पानी होता है तो आपके इंटेस्टाइन्स हैं, जो भी आंत है, बड़ी आंत है, छोटी आंत है, स्टमक है, they swim in the water, तो आपको खाना हजम नहीं होता है और भूख भी नहीं लगती है और आपकी health day by day deteriorate होती है। तो diet and exercise are the key to keep you healthy. यदि आप नहीं कर रहे हो तो आपको आज से ही स्टार्ट करना है, क्योंकि ये सिरोसिस रोकने के लिए, सिरोसिस से आ, हमें स्टेबल होने के लिए ये बहुत ज़रूरी है। प्रेफरेबली जो भी पैक्ड फूड्स है, फ्राइड फूड्स है, बाहर का जो खाना है उसमें बहुत सारा सॉल्ट, अनहेल्दी ऑयल होता है, वो आपको अवॉइड करना है। फ्रूट और ग्रीन वेजिटेबल्स की मात्रा आपको बढ़ाना है। ध्यान रहे, आपको जूस नहीं पीना है, आपको होल फ्रूट, पूरा फल ही आपको खाना है, जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा फाइबर्स मिले, ज़्यादा से ज़्यादा आपको मिनरल्स, विटामिन्स और जो भी हेल्दी कंटेंट आपको मिले। ध्यान रहे, आपके डाइट के साथ आपको एक्सरसाइज करना भी ज़रूरत है, क्योंकि आपके मसल्स में प्रोटीन्स होते हैं और जब वो प्रोटीन्स आप नहीं लेते हो तो आपका प्रोटीन लॉस होने की संभावना ज़्यादा होती है। तो यदि आप डाइटरी प्रोटीन आप ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते हो तो आपको एटलीस्ट जो प्रोटीन पाउडर्स है, जो ऑथेंटिकेटेड प्रोटीन पाउडर्स है, वो आप ले सकते हो। लेकिन उसके साथ एक्सरसाइज करके आपको मसल को पंप करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपके मसल्स बहुत ही लिथार्जिक हो जाएंगे, आपको ऐसा कभी कंफर्टेबल नहीं लगेगा, बहुत पेन होगा, आपके बोन में भी पेन हो सकता है। तो थोड़ा जितना आपको हो सकता है उतना आपको एक्सरसाइज स्टार्ट करना है और धीरे-धीरे उसको बढ़ाना है। एक दिन में आपको ये सारी चीज़ें नहीं करना है। जितना आप आपको टाइम देंगे उतने आप आ, उस एडवांस लीवर सिरोसिस की कॉम्प्लिकेशन से बाहर आओगे, क्योंकि ये कॉम्प्लिकेशंस कभी-कभी बहुत डेडली होते हैं। आपके डॉक्टर को रेगुलर फॉलोअप में रहना है। आपको जो भी ब्लड इन्वेस्टिगेशंस 15 डेज, 1 मंथ या 2 महीने में जो आप डॉक्टर बताते हैं वो आ, स्टेज के हिसाब से, आपके सिकनेस के हिसाब से आ, होते हैं और उसको करके सही प्रॉपर एडवाइस लेना ज़रूरी है। डाइट और एक्सरसाइज के लिए भी आप जो भी उसके एक्सपर्ट्स हैं, लीवर डाइट में एक्सपर्ट्स हैं, लीवर फिजियोथेरेपी में जो एक्सपर्ट्स हैं, उनकी सलाह लेके proper diet plan, proper exercise plan आपको फॉलो करना है। और यदि आप ये करते हो तो आप कुछ हद तक आपको एडवांस लीवर सिरोसिस को भी आप स्टेबल कर सकते हो, उसके कॉम्प्लिकेशन से बच सकते हो। क्योंकि आप जब लीवर, लीवर सिरोसिस को, एडवांस लीवर सिरोसिस को आप स्टेबल रखेंगे, तभी आप आ, आ, जो उसकी डेफिनेटिव ट्रीटमेंट है, जो लीवर ट्रांसप्लांट है, जो हम अगली वीडियो में उसके बारे में बात करेंगे, उस तक पहुंच सकते हो, उससे एक अच्छा रिजल्ट पा सकते हो और एक ब्यूटीफुल लाइफ एंजॉय कर सकते हो। आपको लीवर सिरोसिस और लीवर के बारे में कोई भी समस्या है, कोई भी प्रश्न है, तो हमें कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हो। मैं और मेरी टीम आप तक पहुंचने की कोशिश जरूर करेंगे। धन्यवाद।